देश में आज तिरालीस जगहों पर रोजगार मेले का आयोजन किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोजगार मेले में वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए सत्तर हजार नियुक्ति पत्र वितरित किए। नए कर्मचारियों को वित्तीय सेवा विभाग, डाक विभाग, शिक्षा विभाग, रक्षा और रेल मंत्रालय सहित कई विभागों में नियुक्त किया जाएगा। प्रधानमंत्री ने नवनियुक्त कर्मचारियों को संबोधित भी किया। उन्होंने कहा कि रोजगार में मेले में एनडीए और भाजपा सरकार की नई पहचान बन गई है। मुझे खुशी है कि बीजेपी के शासन वाली सरकारें भी लगातार इस तरह के रोजगार मेलों का आयोजन कर रही है।
ये रोजगार मेले एनडीए और भाजपा सरकार की नई पहचान बन गए हैं। आज एक बार फिर सत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को नियुक्ति पत्र मिले हैं। मुझे खुशी है कि बीजेपी के शासन वाली राज्य सरकारें भी, सभी बीजेपी के स्टेट में भी लगातार इस तरह के रोजगार मेले आयोजित कर रही है।
उन्होंने आगे कहा कि जो लोग इस समय सरकारी नौकरी में आ रहे हैं उनके लिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण समय है। आपके सामने अगले 25 साल में भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का लक्ष्य है। प्रधानमंत्री ने इस दौरान राजनीति में भाई भतीजावाद पर भी निशाना साधा है और कहा है कि हमारी सरकार पारदर्शिता भी लाई है और हमने भाई भतीजावाद को भी खत्म किया है।
में आ रहे हैं, उनके लिए ये बहुत महत्वपूर्ण समय है। आजादी का अमृत काल अभी शुरू ही हुआ है। आपके सामने अगले 25 वर्षों में भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का लक्ष्य है। आपको वर्तमान के साथ ही देश के उज्जवल भविष्य के लिए भी जी जान से जुट जाना है।
नवनियुक्त कर्मचारियों को आईजीओटी कर्मयोगी पोर्टल पर खुद को प्रशिक्षित करने का अवसर भी मिल रहा है। यहाँ 400 से अधिक ई लर्निंग पाठ्यक्रम कहीं भी किसी भी उपकरण पर अध्ययन के लिए उपलब्ध है।